मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखिए। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2026 में jagannath rath yatra kab hai, जानिए सही दिन व तारीख क्या है और द्वितीया तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में जगन्नाथ रथ यात्रा का बहुत महत्व होता है। हिंदी पंचांग के अनुसार प्रत्येक वर्ष आषाढ़ के महीने में शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को जगन्नाथ रथ यात्रा निकाली जाती है। इस रथ यात्रा का आयोजन उड़ीसा की जगन्नाथ मंदिर से होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस रथ यात्रा को देखने मात्र से ही सभी तरह के पापों से मुक्ति मिलती है और मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। जगन्नाथ मंदिर भारत के पवित्र चार धामों में से एक है। यह मंदिर 800 वर्ष से भी अधिक प्राचीन है। इस मंदिर में भगवान जगन्नाथ, उनके भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के दर्शन करने मात्र से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। भगवान विष्णु के अवतार भगवान जगन्नाथ, उनके बड़े भाई बलभद्र और बहन देवी सुभद्रा के साथ जगन्नाथ रथ यात्रा का आयोजन किया जाता है। भगवान जगन्नाथ का विशाल रथ 10 दिनों के लिए बाहर निकलता है। इस यात्रा में सबसे आगे बलभद्र का रथ चलता है, जिसे तालध्वज कहा जाता है, और बीच में सुभद्रा का रथ चलता है, जिसे पद्मरथ कहा जाता है, और सबसे अंत में भगवान जगन्नाथ का रथ चलता है, जिसे नंदी घोष कहा जाता है। भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा में शामिल होना चाहिए व साथ ही सच्चे मन से भगवान जगन्नाथ की उपासना करनी चाहिए। अगर किसी कारणवश जगन्नाथ रथ यात्रा में शामिल नहीं हो पाते हैं तो घर पर ही भगवान जगन्नाथ की उपासना करें, उन्हें भोग लगाएं और सच्चे मन से उनके मंत्रों का जाप करें।
वहीं जिन शादी शुदा लोगों को संतान का सुख अब तक नहीं मिल पाया हो तो उन्हें खास करके भगवान जगन्नाथ की पूजा करनी चाहिए। पति और पत्नी दोनों को ही पीले वस्त्र धारण करने चाहिए और भगवान जगन्नाथ की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस दिन भगवान जगन्नाथ को मालपुए का भोग लगाएं और इसके बाद संतान गोपाल मंत्र का जाप भी करें। वह अपने संतान प्राप्ति की प्रार्थना भी करें। ध्यान रहे कि एक ही मालपुए के दो हिस्से आपको करने होंगे और फिर आधा आधा पति और पत्नी दोनों को ही खाना होगा। अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। सबसे पहले भगवान जगन्नाथ, सुभद्रा और बलभद्र की चित्र या फिर मूर्ति स्थापित करें। उनको फूलों से सजाएं और उनके समक्ष घी का दीपक जलाएं। इसके बाद सभी लोग मिलकर एक साथ हरि बोल हरि बोल का कीर्तन करें और फिर साथ में सभी मिलकर प्रसाद ग्रहण करें। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2026 में जगन्नाथ रथ यात्रा 16 जुलाई दिन गुरुवार को निकाली जाएगी। द्वितीया तिथि आरंभ होगी 15 जुलाई 2026 को दोपहर ग्यारह बजकर तिरपन मिनट पर। द्वितीया तिथि समाप्त होगी 16 जुलाई 2026 को सुबह आठ बजकर पचपन मिनट पर।